जीतन राम मान्जी, यह एक ऐसा आम है जो पिछले चुनाब में B NDA के साथ थे और इस चुनाब में B NDA के साथ थे कि हमारा एक सिध्धान्त है चलने का हम उसी पर चलने का प्रयास कर रहे हैं अब यह कौन सी सिध्धान्त की बात कर रहे हैं जीतन राम मांजी जी यह चुनाब दर्चुनाब जो उनका बदलाब है यह लोगों को भी नहीं समझ में आ रहा है जीतन राम मांजी दो दिनों पहले वह पाला बदल कर एंडिये में आ गया है और महागटवंधन को ठेंगा दिखा दिया है उनका कहना है कि लालू प्रसाद यादब में अब बो बात नहीं रही उनकी पार्टी में जो बातें वो जब जा रहे थे उस वक्त थी उन्होंने सिध्धानत और उसूलों की भी बात की मगर वह कौन सा सिध्धानत और उसूल बताने का प्रयास कर रहे थे कि 2015 विधान सभा चुनाव उन्होंने NDA के पक्ष में लड़ा और नितिस लालू के खिलाप में लड़ा उसके बाद फिर 2019 लोग सभा वह महागटवंधन के साथ लड़ते हैं और उसके बाद 2020 विधान सभा वह फिर से पाला बदल कर NDA में आ जाते हैं यानि कि मांजी भी यह देख रहे हैं अपनी राजनीतिक संभाबनाओं को ही नहीं केवल देख रहे हैं अपने राजनीतिक भविश्य को भी देख रहे हैं और उसके बाद जैसे ही वह NDA में आते हैं चिराग पास्वान का तल्ख तेवर पहले भी था वह कई बयान देकर न जीतन राम मांजी उसके साथ नहीं आ सकते हैं और दोनों का उसमें फिर जो कमपटीशन है वो बढ़ जाएगा इस कारण भी चिराग पास्वान कहीं न कहीं अपनी नाराजगी असपश्टा से मुखरता से और जाहिर कर रहे हैं आला कमान के समझाने के बाद कई खबरे यह अब देखना है कि उसमें क्या हो पाएगा यह नहीं मगर फिलहाल जीतन राम मांजी ने अपना एक मास्टर अश्ट्रोक था वो चल दिया जो पिछले तीन महिनों से बाते चलते आ रही थी नितीश कुमार के प्रती उनकी रुख में नरमता दिख रही थी मगर 2015 विदान पर ही केवल हमलावर थे और वो नितीश कुमार के खिलाफ राजनीती करके ही उन्होंने पार्टी की अस्थापना की थी 2014 में जब नितीश कुमार को जदियू का बिहार में पूरे लोक सभा में दो सीटे आती है तब वो इस्थिपा दे मारते हैं मुख मंत्री के पद से और महिने में उन्हें गद्दी छोड़ कर जाना पड़ता है उसके बाद फिर नितीश कुमार मुख मंत्री बनते हैं और मांजी एंडिये का हिस्सा हो जाते हैं यानि कि लालू और नितीश को छोड़ कर वह पिछले बार भी बीजेपी के तरब से ही विधान सभा चुनाव उनकी नाराजगी पूरी मुखरता से आ रही है और राजनीती में अनिक बाते हो चली है अब कहना यह है कि चिराग पासवान उसी जदियू के खिलाप अपना कैनिडेट उतारेंगे और जो उनके महागटवंधन जो उनके एंडिये घटक दल में सामिल हैं जीतना मांजी का वैसे दलित बोट वैंग पे खासा खासा पकड़ है उनका कहना है कि मगत प्रवंडल में और जो मुसर जाती है वह हमारे ही सारे पर बोट करेगी और जो नेपाल के छेत्रों में जो मुसर जाती से आते हैं और वी दलित बोट वैंग का वह एंडिये की ओर खिचाब और पता भी नहीं था और मांजी उस वर्चूल बैठक में सामिल थे तो उस वक्त भी एक्यास लगाया जा रहा था कि लगता है जीतनाम मांजी नितीस किमार से नाराजगी दूर करने वाले हैं या कर लिये हैं और कहीं न कहीं जीतनाम मांजी को भी अलग रहा होगा कि मैं जो क यह भी कहना था कि हमारा एक असूल है सिद्धान्त है और हम इतने 75 बर्श के उम्र के बाद हम चुनाब नहीं लड़ेंगे मगर अगर घटक दल का क्या फैसला होता है उसके बाद हम फैसला करेंगे और हम पार्टी के प्रदेश अध्याच वह भी नाराज हो गये हैं और जो दो लोक सभा के कैंडिडेट थे वह भी नाराज हो गये हैं उनका कहना है कि हम महागटवंधन में रहते मगर जीतना मांजी की पार्टी ने यह फैसला कर चुका है कि हम इंडिये के साथ होंगे और मांजी भी यह हवा देख रहे हैं कि हम नितीस कुमार के साथ ही अपनी रा 8,7 आठ्मा पास नहीं है यानि कि 7 तोर पर तेजस्वी को टार्गेट कर रहे थे और जब वह महागटवंधन में थे तब भी वह तेजस्वी पे टार्गेट कर रहे थे कि एक कमिटी हो कॉंग्रेस के साथ और वह मुखमंत्री के चेहरे का निरनाय करे तो मांजी के मन में भी यह था कि तेजस्वी से हम सीनियर हैं और एक बार मुख्मंत्री रह चुके हैं तो सायद महागटवंधन हमें हमें भी मुख्मंत्री का चहरा बना दे या हम भी मुख्मंत्री का चहरा बन जाएं अब देखना यह है कि कौन किसका मुख्मंत्री का चहरा बनता है मगर फिल और बिजेपी कॉंग्रेस एक नेशनल पार्टी होनी की जिम्मेदारी यहां पर निभा रही है, दोनों अपने घटक दल को पकड़े हुए है, कॉंग्रेस भी अपने महागटवंधन में अपनी सीटों को लेकर ज्यादा दावेदारी का दावा कर रही है कि एक तिहाई सीटो पर हमारी दावा होगी, LGP सीटों को लेकर ही मनमुटाब में है कि BJP और जदियों ने सीटे बाट लिया है और लोग जंग सत्ती पार्टी को किनारा कर दिया है, मगर ये मीडिया में उड़ती खबर है, अभी कोई ऐसी तै तमन्ना नहीं हुई है, और जीतना मांजी ने एक चलते, वह पिछडी जाती के बोट पे अपनी दावेदारी कर रहे हैं, मगर चिराग पासवान अपने पिता जी के बिरासप के कारण, वह हुई अपनी पिछडी जाती पर दावेदारी कर रहे हैं, और नितीज कुमार अपने काम को गिनाने में माहिर दिख रहे हैं, और BJP अपनी नितीज कुमार के साथ ही हो चलने में अभी फाइदा देख रही है देखना यह है कि चुनाप परिनाम क्या आता है मगर चुनाप परिनाम से पहले सीट बटवारा होगा और सीट बटवारे में कौन सीट किसको कहा जाएगा इस पर नारागी और भी ज्यादा बढ़ेगी जो गटवन्दन अभी दिख रही है वो भी बदली हुई नजरा सकती है या बदल जाएगी इसमें कोई सक नहीं है और इस पर कोई वैसी इतनी बड़ी संका नहीं है तो हम इन तमाम खबरे में बने हुए रहेंगे बिहार की राजनीती से लेकर अभी जीतन राम मांजी के पाले बदलने को लेकर हम ये बाते कर रहे थे आप अगर चैनल को सबस्क्राइब भी किए तो सबस्क्राइब कीजिए और फेस्बुक पेज को भी लाइक कीजिए इंस्टाग्राम और ट्यूटर पर भी जाईए अभी के लिए फिरा लिटता ही जाकास भारत से मैं रवी कांद धन्यवाद